सो हेलो दोस्तों दोस्तों एक बार फिर से आपका आपके चैनल बियोग्राफिज जायत में सोगत है दोस्तों फैनली दिवे उपद आया है और पंकर जोशी के शादिय हो चुकी है जी हाद दोस्तों दोनोंे family share कर ली है लेकिन दोस्तों कि आपको पता है दोनों के बीज में एजञेप कितना है अगर आपको नहीं पता है तो चले हम आप सो ही कोई system बताते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसी request है आप दोनों के fan हो तो वीडियो को like करें और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आप से एक लिए दोस्ता इसी वीडियो लाते रहते हैं तो चले दोस्ता वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे लिए दोस्तो बात कर लेते हैं पंकाज जोशी की तो पंका जोशी का जनाम दोस्तो 23 में 1904 को इंदोर में हुआ था और 2023 के साफ से दोस्तो वो 31 साल के है और पंका जोशी दोस्तो प्रोफेशन से सोचल मेडिया इंफलॉंसर और यूटूबर है यूटूब चैनल पे 9 मिल्यon सबस्क्राइबर है और वहीा दोस्तो बात करें दिवे की तो दिवे भी दोस्तो प्रोफेशन से सोचल मेडिया इंफलॉंसर और यूटूबर है और दिवय का जनाम दोस्तो 13 नॉइंबर 126 को इंदोर में हुआ था और दोस्तो 23 के हिसाब से 27 साल की है तो आप दोनों के इजगेप की बात करें तो जैसे कि आप सुई को मैंने बताया पंकाज जोशी 31 साल के हो चुके है और दिवय उपदाया 27 साल की हो चुकी है तो इसे आप से दोस्तो दोनों के बीच में एजगेप 2 साल का है यानि के दोस्तो पंकाज जोशी दिवय उपदाया याई से 2 साल बड़े है लेकिन वैसे आप सुई के दोनों के जोड़ी कैसी लगती है कमेंड में जोव से बताएए और आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छ लगाऊंगा अगर आपको दोस्तों वीडियो जरा सब अच्छ लगाऊ तो वीडियो को जोब से लाइक करें और साथ ही साथ बियोगराफ ये जाई चैनल को भी सबस्क्राइब कर लीजिए